यहाँ पे एक जेम के तरफ से आपको एक सर्टिफिकेट मिलता है, ठीक है। जेम में क्या होता है बेसिकली, इसका जो जेम आपने सीखा है, जेम के बारे में आपको पता है, उसके लिए जेम आपको एक सर्टिफिकेट इशू करती है। इसका जेम का सर्टिफिकेट बोलते हैं। बहुत टाइम पे कुछ बायर भी आपसे ये मांगते हैं, या बायर के पास गए और बायर आपसे पूछता है कि आपको जेम के बारे में पता है क्या, तो आप जेम का वो जो सर्टिफिकेट है वो बायर को आप दिखा सकते हो कि मुझे जेम का सर्टिफिकेट है मेरे पास, मतलब मुझे जेम के बारे में नॉलेज है। दूसरा, अभी भी बहुत टाइम पे ऐसा भी देखा गया कि बीड में, टेंडर में, जब टेंडर हम लोग यहाँ पे बीड देखते हैं तो बीड में ऐसा कुछ टर्म्स डाल दिया जाता है बहुत टाइम पे बायर कि बीड में आप जब यहाँ पे टर्म्स देखते हो तो यहाँ पे टर्म्स में डाल दिया जाता है कि आपके पास जेम का सर्टिफिकेट होना चाहिए नीचे पे एटीसी में। यहाँ पे जैसे पैन कार्ड बोला है, ऐसे आपको यहाँ पे मांग लेता है कि आपको जेम का सर्टिफिकेट होना चाहिए। उस टाइम पे आपको जेम का सर्टिफिकेट आपको दिखाना पड़ता है या अपलोड करना पड़ता है। तो ये सर्टिफिकेट आप निकालोगे कैसे, कैसे बनाओगे जेम का सर्टिफिकेट? तो ये दो चीजें के लिए जनरली जरूरत होता है। एक आपके पास कि आपको जेम का नॉलेज है उसके लिए सर्टिफिकेट, या कहीं बायर ने या किसी ने पूछा कि आपको जेम पता है क्या, तो उसके लिए आपने जेम में एक एग्जाम होता है दस मार्क्स का, और उसमें से सेवन मार्क्स यदि आपने लेके आ गए तो आपको एक GEM CERTIFICATE इशू करती है। तो वो सर्टिफिकेट भी आप वहां पे दिखा सकते हो कि मुझे जेम के बारे में नॉलेज है। ये जेम का ऑनलाइन वेबसाइट से ही आपको डायरेक्ट सर्टिफिकेट मिलता है। ये सर्टिफिकेट तीन पार्ट में है, सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनियम। तो आप ये सर्टिफिकेट कैसे यूज करोगे, तो आपका लॉगिन आईडी से लॉगिन करना है। लॉगिन यहाँ से डायरेक्ट नहीं करना है, उसके लिए आपको नीचे मिलता है एल एम एस का। यदि आप जेम पे जाते हो लॉगिन के लिए तो आपको यहाँ पे एल एम एस का एक ऑप्शन मिलता है ट्रेनिंग के नीचे। यहाँ पे क्लिक करोगे एक नया टैब खुलेगा और यहाँ पे एल एम एस लॉगिन पे जाना है। जो आपका ओरिजिनल लॉगिन आईडी है वही लॉगिन आईडी से लॉगिन हो जाना। जैसे मैं ऑटोमेटिकली लॉगिन हो गया क्योंकि मेरा पुराना जो आईडी था वो लॉग आउट नहीं हुआ था, इसलिए ऑटोमेटिकली मुझे वो एल एम एस पोर्टल में लॉगिन कर दिया। लॉगिन करने के बाद मुझे यहाँ पे मिलता है get certificate, second number option get certificate. यहाँ पे तीन पार्ट है, सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनियम। तो पहला सिल्वर, सिल्वर में मेरा नाइन स्कोर है, मिनिमम सेवन स्कोर चाहिए, और तो मुझे यहाँ से सिल्वर का सर्टिफिकेट डाउनलोड करने को मिल रहा है। मैंने एग्जाम कब दिए थे? आ, मैंने दिया था चौबीस चार दो हजार बाईस को, मतलब एक साल पहले। तो उस टाइम पे मुझे ये सर्टिफिकेट इशू करके दिया था। ये सर्टिफिकेट मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। मेरा जो कंपनी का नाम है उसके रिगार्डिंग मुझे सर्टिफिकेट ऑटोमेटिकली इशू होके मिल जाता है। तो ये एक सर्टिफिकेट है जो जेम पोर्टल यूजर्स के लिए। सेम मुझे यदि गोल्ड का है, गोल्ड में जाना है और यहाँ पे मुझे उसका एग्जाम देना है। सेम यहाँ पे दस क्वेश्चन पूछा जाएगा, जैसे which of the following details are not required create in incident.
कि इंसिडेंट के लिए क्या चीजें नहीं लगता है। तो एनआईसी के एनआईसी का ईमेल आईडी नहीं जरूरत पड़ता। Can CRC get edited, है ना, after payment till CRC is verified. Yes, after CRC generation. CRC is not editable after generation. तो यदि आप सीआरसी को कैसे आप एडिट कर सकते हो, इसके हिसाब से आपको ये सब पेमेंट के बाद सीआरसी एडिट नहीं होगा। तो मैं रैंडमली अभी फिलहाल विदाउट पढ़े मैं आपको डायरेक्ट दे देता हूँ आंसर। चलो उसमें से देखेंगे आंसर का सही है। मुझे प्रॉपर ये आपको आंसर क्वेश्चंस वगैरह प्रॉपर पढ़ना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पे मैंने ऐसे दस आंसर दे दिए। अब इसमें यदि सात आंसर सही है तो मुझे गोल्ड दे देगा, और यदि आपको इसमें ज्यादा आपको ज्यादा दिक्कत भी नहीं है, यदि आपको ज्यादा तकलीफ है, आपको लग रहा है कि सही आंसर नहीं हुआ, तो इसका भी ये टेंशन नहीं है कि आपको सही सभी आंसर फर्स्ट टाइम में सही होना ही चाहिए। आप जितनी बार चाहिए उतनी बार क्वेश्चन का आंसर दे सकते हो। याद रख लो, यही क्वेश्चन रिपीट होता रहेगा, बार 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 होता रहेगा। और यहाँ पे सबमिट रिस्पॉन्स, छह सही हो गया, फिर भी हमने नॉर्मली दिया तो हमको सर्टिफिकेट नहीं मिला। फिर से मैं दे सकता हूँ रीसेट टेस्ट, फिर से आपका आंसर, क्वेश्चन थोड़े बहुत बदल जाएँगे, बाकी सब वही रहेगा। अभी हम रैंडमली में फिर से आंसर दे देता हूँ, देखो वही सब क्वेश्चन है। सबमिट, कौन सा छोड़ दिया फिर से, अभी तो चार ही सही हुआ है ना। तो ऐसे आपको आंसर दे देना है, मैं रैंडमली दे रहा हूँ, नहीं तो प्रॉपर आंसर पढ़ के दिया तो ऑटोमेटिकली आंसर सही होता रहेगा। अभी आपको पता हो गया ये सही आंसर क्या है, तो आप नेक्स्ट टाइम जब दोगे तो उसके हिसाब से पढ़ के दे दो, तो आपका आंसर सही हो जाएगा। जैसे सही हो जाएगा, आपको जैसे सिल्वर का सर्टिफिकेट मिला है ऐसा आपको गोल्ड का मिलेगा, फिर गोल्ड के बाद आपको प्लेटिनियम का मिलेगा। तो ऐसे आप अलग अलग आपको सर्टिफिकेट इशू जेम कर सकती है। और ये जेम का सर्टिफिकेट आपको यहाँ से डाउनलोड करने को मिलेगा। ये है जेम का सर्टिफिकेट। आकाश सर बोलिए।
सर ये मैंडेटरी है क्या सर्टिफिकेट देना?
नहीं नहीं नहीं, कोई मैंडेटरी नहीं है sir.
Okay.
Vishal sir,
Sir ये इंसिडेंस क्या होता है?
इंसिडेंट मतलब आप किसी के अगेंस्ट में कंप्लेन करना। आप किसी बायर के अगेंस्ट में कंप्लेन कर सकते हो या कोई सेलर के अगेंस्ट में कुछ आपको कंप्लेन करना है तो उसको इंसिडेंट बोलते हैं।
सर अगर जैसे मैं सेलर हूँ ठीक है अगर मेरे पे इंसिडेंस आ गया तो उससे कैसे डील करना है?
तो आपको उसका रिस्पॉन्स देना पड़ेगा। जो आगे वाला मैंने आपके ऊपर कंप्लेन किया है तो क्या कंप्लेन किया है?
हम्म,
उसके हिसाब से आपको प्रॉपर उसका रिप्लाई देना पड़ेगा। यदि आप रिप्लाई नहीं दे सकते या नहीं देते हो तो आपका अकाउंट ब्लॉक हो जाएगा, सस्पेंड हो जाएगा थोड़े दिन।
अच्छा। कितने दिन? अच्छा।
मिनिमम फाइव डेज़ है, मैक्सिमम फोर्टी फाइव डेज़ है।
हम्म, और इसमें कुछ लीगल वगैरह नहीं होता ना?
नहीं नहीं, कोई लीगल नहीं, सिर्फ़ अकाउंट सस्पेंड होता है फ़िलहाल,
ओके थैंक यू.
फिर से बाद में ओपन हो जाएगा। श्री प्रसाद सर,
Okay.
सर ये जो एलएमएस सर्टिफिकेट बताया आपने ये क्या सेलर के लिए ही होता है या बायर के लिए भी होता है ये?
सेलर के लिए।
ये जो भी क्वेश्चंस वगैरह आ रहे हैं या जेम की जो भी अपनी पॉलिसी या गाइडलाइंस हैं उसी कहीं पीडीएफ कॉपी भी है क्या?
हाँ हाँ, पीडीएफ कॉपी है ना उसका मैं आपको नोट्स वगैरह शेयर करूँगा ना सर ग्रुप में,
अच्छा।
मतलब आपके पर्सनल व्हाट्सएप में आ जाएगा।
ओके। वो तो टाइप्ड मटेरियल रहेगा ना वो कि रेफरेंस के साथ रहेगा?
क्या बोले सर, ऐसे स्क्रीनशॉट के साथ रहेगा, यहाँ क्लिक किया तो यहाँ पे जाना है, यहाँ क्लिक किया तो यहाँ पे आएँगे, ऐसा।
नहीं नहीं जैसे मतलब सर कोई भी अ, अगर हम बोल रहे हैं ये कि ऐसा नहीं ऐसा जैसे लिमिट की हम बात कर रहे हैं कि डायरेक्ट परचेज पच्चीस हजार तक ही है तो ये तो कोई सर्कुलर से जारी किया गया होगा।
हाँ अच्छा, उसका नहीं, उसका मैं अभी बताऊँगा। जेम का जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो कहाँ से डाउनलोड करना है, उसका फोर्टी थ्री पेजेस का एक बुकलेट है।
हम्म।
जब मैं रजिस्ट्रेशन सिखाऊँगा तो मैं आपको वो कहाँ से डाउनलोड करना है वो बता दूँगा, जेम के जो भी टर्म्स एंड कंडीशन है।
हम्म हम्म। क्योंकि वो तो फिर ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट होगा ना उसको कहीं लगा के हम जवाब भी दे सकते
हाँ हाँ हाँ, वो मैं आपको बता दूँगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके पढ़ सकते हो।
ओके।
ये जब रजिस्ट्रेशन का पार्ट सिखाऊँगा तो मैं बताऊँगा ये सब सब चीजें। एक एक क्लास चालू होगा तो मैं आपको एक एक करके चीजें बताते जाऊँगा। क्लियर है? और किसी को कोई डाउट है अभी तक तुम्हें? चलो तो हम लोग अभी क्लास फिर चालू करते हैं। तो ये एक पहला टॉपिक्स हो गया आपका क्लास चालू होने का, जेम का सर्टिफिकेट कैसे निकालते हैं, GEM CERTIFICATE के बारे में। अभी हम लोग देखेंगे रजिस्ट्रेशन एज ए सेलर का। सेलर का रजिस्ट्रेशन कैसे करते हैं, यहाँ से लेके आपको सेलर प्लस बायर दोनों का हम लोग training one by one provide करेंगे। अभी तक हम लोगों ने जेम के नॉर्म समझे, जेम क्या है वो समझा। अभी हम लोग आगे के क्लास में एक एक करके एक एक टॉपिक्स सीखते रहेंगे।